समस्तीपुर के जो सिविल सर्जन हैं उन पर इन्होंने मानवाधिकार आयोग का जाँच बैठवा दिया। क्या मामला है सर? सर्जन साहब क्या कर दिए सर?
देखिए, स्वास्थ्य विभाग यहाँ देश में सबसे बड़ी लोगों को जागरूक करने के लिए शिक्षा और स्वास्थ्य की आवश्यकता है। जब शिक्षा का स्तर ही गिर जाएगा तो क्या स्थिति होगा, आप समझ सकते हैं। लोग शिक्षित नहीं बन पाएँगे तो अपने अधिकार से वंचित हो जाएँगे। और स्वास्थ्य, यदि लोग स्वस्थ नहीं रहेंगे तो वह कोई काम कर नहीं सकते हैं। सरकार करोड़ों खर्च करते हैं, अरबों खर्च कर रही है, लेकिन यहाँ माफिया के द्वारा और क्या कहते हैं सिविल सर्जन के द्वारा इतना घोटाला किया जा रहा है जो गरीबों का आज भी शोषण किया जा रहा है। आज एक चीज़ बताइए कि मैंने सरकार के द्वारा सरकारी हॉस्पिटल में दवा से लेकर डॉक्टर तक की व्यवस्था की गई है, लेकिन डॉक्टर क्या करते हैं, जाके देखिए प्राइवेट क्लिनिक सरकारी में बैठते हैं, लेकिन कहते हैं प्राइवेट में आके इलाज कराओ। प्राइवेट क्लिनिक उनका चल रहा है जो कि अवैध है, नियम के विरुद्ध है। जब सरकार से वेतन आप ले रहे हैं तो फिर किस आधार पर आप जो है प्राइवेट क्लिनिक में उन गरीबों का शोषण कर रहे हैं? और कई ऐसे मामले मेरे पास आए हैं जो गरीबों का मैंने जब देखा।
समस्तीपुर वाले सिविल सर्जन ऐसा क्या
देखिए, सभी समस्ती मैंने जो मानवाधिकार आयोग में माननीय अध्यक्ष महोदय को दिया था आवेदन, आवेदन में स्पष्ट दिया था कि इनके मिली भगत से अवैध क्लिनिक, अवैध नर्सिंग होम, अवैध पैथोलैब जांच घर और अल्ट्रासाउंड चल रही है। उसका वजह है कि इनको महीना जाता है।
कहाँ रोसड़ा से भी?
रोसड़ा ही नहीं, समस्तीपुर जिले के विभिन्न प्रखंडों में अवैध क्लिनिक चल रहे हैं, अवैध नर्सिंग होम चल रहे हैं, जिनसे सिविल सर्जन कार्यालय को पैसा जाता है, यहाँ तक और घूस जाता है, वही रिश्वत कहा जाए, घूस जा रहा है।
पैसा जाता है कि घूस जाता है?
उसके वजह से गरीब लोगों की मृत्यु दर बढ़ रही है। अब सोच लीजिए, जो झोला छाप डॉक्टर खोले हुए हैं, वहाँ क्लिनिक खोले हुए हैं, वहाँ पर कोई पढ़े लिखे अच्छे लोग नहीं जाते हैं। पढ़े लिखे अच्छे लोग रजिस्टर्ड जो नर्सिंग होम है वहाँ जाते हैं, पटना जाते हैं, चाहे सरकारी अस्पताल में जाते हैं, लेकिन गरीबों को बहला फुसला कर झोला छाप डॉक्टरों के यहाँ इलाज करवाया जाता है। एक पैसा ऐंठने का काम किया जाता है। अभी आपने देखा सिविल सर्जन महोदय ने जो मान, माननीय मानवाधिकार आयोग महोदय को जो दिया है, उन्होंने दिया है कि यहाँ पर तीस तीस जो है अल्ट्रासाउंड केंद्र समस्तीपुर जिले में, बीस नर्सिंग होम और 25 पैथोलैब जांच घर मात्र चल रहा है। जबकि हम कहते हैं कि 300 से ऊपर अवैध नर्सिंग होम चल रहा है, विभिन्न प्रखंडों में चल रहा है, जो आप भी घूमते हैं तो देख रहे हैं, अवैध क्लिनिक चल रहा है, अवैध जांच घर चल रहा है।
इन्होंने कहा कि अभी तक किसी प्रकार का अवैध नहीं चल रहा है, जबकि आपने देखा होगा कि विभूतिपुर में 20 जून को एक गरीब महिला रिंकू देवी एडमिट होती है एक फर्जी नर्सिंग होम में। वहाँ पर उसको नॉर्मल डिलीवरी उस महिला को हो जाता है और सिर्फ पैसे के लालच में 22 जून को उसका ऑपरेशन कर दिया जाता है। जब नॉर्मल डिलीवरी हो गया तो फिर कैसे उसका ऑपरेशन किया गया, क्यों किया गया? सिर्फ पैसे के लिए ऑपरेशन किया, उसकी मृत्यु हो गई, उक्त महिला की मृत्यु हो गई। इसके लिए जिम्मेवार कौन है? सिविल सर्जन जिम्मेवार है। सिविल सर्जन के देख रेख में जो है अवैध कारोबार चल रहा है, और इसलिए मैंने मांग किया है आयोग महोदय, मैं माननीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष महोदय से मांग किया है कि सिविल सर्जन पर सबसे पहले हत्या का मुकदमा दर्ज किया जाए और 50 लाख का मुआवजा उस महिला को दिया जाए जिसकी मृत्यु हुई है।
किस किससे मांग? आप मांग किए हैं तो आपको लगता है कि बिहार में ऐसी व्यवस्था है कि आपकी मांग पे कार्रवाई होगी?
बिल्कुल होगी, कानून का राज है, कानून की जो है ठीक है, पैरवी है उसके पास, पैसा है, अवैध पैसा है, तत्काल चलेगा, कुछ नेता लोग उनको मदद करेंगे, लेकिन मैं इसको सुप्रीम कोर्ट तक ले जाऊंगा, इस मुद्दे को मैं सुप्रीम कोर्ट तक ले जाऊंगा और जब तक न्याय नहीं मिलेगा तब तक मैं हार मानने वाला नहीं हूँ।
होगी। जब तक न्याय जब तक न्याय नहीं मिलेगा लड़िए।
मैं उस महिला को न्याय दिलाऊं दिलाऊंगा और जहाँ जहाँ पीड़ितों के साथ अन्याय हो रहा है, जिनकी मृत्यु हो रही है, गलत दवा लिखा जा रहा है, उसके विरुद्ध मैं मामले को उजागर करता रहूँ।
तो ये मामला तो सिर्फ सिविल सर्जन के खिलाफ नहीं हुआ नहीं हुआ ना। जितने अवैध हॉस्पिटल चल रहे हैं उस सब के खिलाफ भी हो गया।
हम्म। हाँ बिल्कुल है।
तो दुश्मनी हो जाएगी ना।
अरे दुश्मनी से क्या है, आम जनता का भला होना चाहिए।
तो उनका लाखों का फायदा होता है आप उस पर रोक लगाइएगा तो आपको तो दुश्मन मान लेंगे।
तो इसके लिए अब राजनीति में आए हैं तो राजनीति में हम लोग जो है सामाजिक स्तर के कार्यकर्ता हैं, लोगों के सुख दुख को देखते हैं, तो पहले हम आम जनता को देखेंगे, ना कि हम अपना पेट भरेंगे।
अच्छा। पेट भरने का नहीं बोल रहे हैं। मान लीजिए आप सिक्योरिटी लेके तो चलते नहीं हैं। ये पचास साठ सौ हॉस्पिटल को आप बंद करवाइएगा तो तो आपके पीछे पड़ जाएंगे ना।
देखिए, पीछे पड़ने के लिए जिस दिन मरना होगा उसको कोई नहीं रोक सकता है।
अच्छा।
कई बार हमले भी हो चुके हैं, लेकिन इसका परवाह हम लोग नहीं करते हैं।
हाँ।
जो जनता मेरे पास मदद में आएंगे मैं उनको मदद करूंगा, उनके न्याय की लड़ाई को लड़ूंगा मैं, जान का परवाह किए बगैर।
जान की परवाह किए बगैर।
जान क्या है, जान आज जन्म हुआ है तो मृत्यु तय है, उसको कोई नहीं रोक सकता है।
हाँ। हाँ।
लेकिन किसी व्यक्ति के अधिकार के लिए लड़ना, उनके अधिकार को दिलाना ही मेरा मूल कर्तव्य है।
आपको उम्मीद है कि आपको न्याय मिलेगा?
बिल्कुल मिलेगा, मुझे कानून पर भरोसा है, मुझे न्यायपालिका पर भरोसा है, और अच्छे अधिकारी जो ईमानदार अधिकारी हैं वो निश्चित कार्रवाई करेंगे।
मिलेगा। हम्म।